Hello बच्चों, welcome to R P classes. आज हम पढ़ेंगे इतिहास class tenth का, जिसका दूसरा चैप्टर है इंडो चाइना में राष्ट्रवादी आंदोलन। सबसे पहले हम पढ़ेंगे इंडो चाइना। इंडो चाइना में कौन कौन से दे, देश आते हैं? इसमें तीन देश आते हैं, वियतनाम, लाओस और कंबोडिया। हम पढ़ेंगे वियतनाम के बारे में कि वियतनाम में किस प्रकार राष्ट्रवादी आंदोलन आया। हमने पिछले ही चैप्टर में पढ़ा था कि यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय, कि यूरोपीय देशों में राष्ट्रवाद का उदय किस प्रकार हुआ। हम पढ़ेंगे अब की बार वियतनाम में किस प्रकार राष्ट्रवाद का उदय हुआ। जो वियतनाम था वो आज़ाद हो गया था उन्नीस सौ पैंतालीस में, लेकिन वहाँ गणतंत्र कब आया? तीस वर्ष बाद उन्नीस सौ पचहत्तर में, उन्नीस सौ पचहत्तर में वहाँ गणतंत्र आया। वियतनाम में जो राष्ट्रवाद है उसकी भावना का विकास औपनिवेशिक परिस्थितियों में होता है। पहले देखेंगे उपनिवेशवाद। उपनिवेशवाद का अर्थ क्या है? उपनिवेशवाद का अर्थ है किसी शक्तिशाली राष्ट्र के द्वारा अपने हितों की पूर्ति के लिए किसी निर्बल राष्ट्र के ऊपर उस और उस राष्ट्र में प्राकृतिक संसाधन साथ में हों और उन संसाधनों पर नियंत्रण करने के लिए उस जो निर्बल राष्ट्र है उसके आर्थिक साधनों पर नियंत्रण करना ही क्या कहलाता है? उपनिवेशवाद कहलाता है। उपनिवेशवाद की भावना उस समय यूरोपीय जो देशों में थे जो बहुत ज़्यादा पाई जाती थी, यानी यूरोप के देशों ने अपने बहुत सारे उपनिवेश बनाए हुए थे उस समय। तो हम पहले वियतनाम के बारे में, वियतनाम का जो थोड़ा सा इतिहास है उसके बारे में पढ़ेंगे। अब हमारा नेक्स्ट जो आता है चीन से आज़ादी। वियतनाम के इतिहास में हम देखेंगे कि जो जो वियतनाम है वहाँ पर किसका साम्राज्य था? चीनी साम्राज्य था। वहाँ कैसे पता चला? क्योंकि वहाँ के लोग, वियतनाम के लोग उस समय चीन का साम्राज्य नहीं था, चीन से आज़ादी मिल चुकी थी। लेकिन हमें पता किस चीज़ से चलता है कि बहुत समय पहले वहाँ पर चीन का साम्राज्य था। वहाँ की संस्कृति से, लोगों की जो भाषा थी वो चीनी थी, जो वहाँ की शासन व्यवस्था थी वो भी चीनी ही थी, जो वहाँ के संस्कृति थे, जो वहाँ के संस्कार थे लोगों के अंदर, वो कौन से थे? चीनियों वाले थे। इसलिए वहाँ पर किसका अधिकार था? बहुत समय पहले चीनी साम्राज्य का वहाँ पर अधिकार था। ये हुआ वहाँ की संस्कृति पर किसका प्रभाव था। अब हम देखते हैं कि जो वियतनाम है वो कहाँ पर है, किस मार्ग पर है? समुद्री सिल्क रूट के मार्ग पर स्थित है। वो मार्ग जहाँ से अनेक व्यापारियों का आगमन या आना जाना होता है, अनेक विचारों का आदान प्रदान होता है, यानी बहुत सारे लोगों का व्यापार का जो रास्ता है समुद्री सिल्क रूट, उस रास्ते पर वियतनाम बसा हुआ है। वियतनाम मतलब वियतनाम जिनसे व्यापार करता है वो कुछ गैर वियतनामी समुदाय भी वहाँ पर है जिनके साथ वियतनाम के संबंध है, खमेर और कंबोडियाई। ये था थोड़ा सा वियतनाम का इतिहास। अब हम देखते हैं कि वियतनाम के ऊपर औपनिवेशिक शक्ति का प्रभुत्व कैसे आया, कौन थी वो औपनिवेशिक शक्ति जिसने वियतनाम पर नियंत्रण किया था। वो थी उन अठारह सौ अट्ठावन की बात है, फ्रांसीसी सेना का वियतनाम में आगमन होता है और अस्सी के दशक तक उत्तरी इलाके पर वियतनाम पर कब्जा हो जाता है फ्रांस का। फ्रांस जो वियतनाम था, जब किसी दूसरे देश का आगमन होता है किस चीज़ के लिए, आर्थिक साधनों के लिए, सैनिक नियंत्रण के लिए, तो क्या वियतनाम के लोगों की ज़िंदगी पर इसका असर दिखना शुरू हो जाता है। कुछ जो वियतनामियों की ज़िंदगी थी वो पूरी तरह बदल गई। जो औपनिवेशिक शासक थे उनका साथ वियतनामियों के साथ बहुत ज़्यादा टकराव होने लगा, हर एक पहलू पर, हर एक मोड़ पर। जो थे सैनिक थे या आर्थिक, उनका तो नियंत्रण था ही था साथ में, यानी सैनिक और आर्थिक रूप से तो नियंत्रित कर रहा था फ्रांस वियतनाम की, लेकिन साथ साथ में उनकी जो संस्कृति थी उनको भी बड़े सुनियोजित ढंग से बदलने का प्रयास किया किसने, फ्रांसीसियों ने। तो क्या होता है, जब फ्रांस का और चीन का युद्ध होता है तब जो फ्रांस है वो वियतनाम के टोकिन और अनाम पर भी नियंत्रण कर लेता है, अपना कब्जा कर लेता है। वहाँ पर अठारह सौ सतासी में फ्रेंच इंडो चाइना का गठन हो जाता है। इस प्रकार फ्रांस का नियंत्रण वियतनाम पर आ जाता है। फिर क्या क्या कहा, फ्रांसीसियों को उपनिवेश की ज़रूरत क्यों थी, क्यों फ्रांसीसियों ने उपनिवेश बनाए, क्यों फ्रांसीसियों ने वियतनाम पर अपना कब्जा किया। उस समय क्या था कि अपने जो प्राकृतिक संसाधन थे या अपने ज़रूरी साजो सम्मान प्राप्त करने के लिए यूरोपीय देश अन्य देशों पर नियंत्रण करते थे। उस समय यह माना जाता था कि यदि अपनी ज़रूरतें पूरी करनी है, यदि आर्थिक रूप से स्वयं को समृद्ध करना है, तो ऐसे देशों पर जो पिछड़े हुए हों परंतु प्राकृतिक साधनों से भरपूर हों, उन पर नियंत्रण करना जरूरी है। ऐसा उस समय के समाज की, उस समय की दुनिया की सोच थी। एक और बात थी कि जो दुनिया के पिछड़े समाज हैं वहाँ तक सभ्यता की रोशनी पहुँचाना उनका दायित्व बनता है। यूरोपीय कंट्री समझते थे कि वो विकसित हो चुके हैं, वो सभ्य हो चुके हैं, अब उनका क्या दायित्व बनता है कि अन्य कंट्रियों को, अन्य जो देश हैं जो पिछड़े हुए हैं, अभी उनका विकास नहीं हुआ, उनको सभ्य बनाना। यही फ्रांसीसियों की भी सोच थी, इसलिए भी उन्होंने क्या किया, वियतनाम पर नियंत्रण किया।
फिर आ जाता है कि फ्रांसीसियों ने वहाँ पर क्योंकि समृद्ध भी बनाना है अपने उपनिवेश को ताकि अधिक से अधिक लाभ कमा सके, वहाँ के जो मेकोंग डेल्टा था वहाँ की जो खेती थी उनको विकसित करने के लिए वहाँ पर क्या बनवाई, सबसे पहले नहरें बनवाई। क्यों? क्योंकि वो क्या करना चाहते थे, चावल की खेती का विकास करना चाहते थे, चावल की खेती को अधिक से अधिक पैदावार उसकी करना चाहते थे। जल निकासी का प्रबंध किया। चाहे व्यक्ति काम करना चाहे या ना चाहे, चाहे कोई व्यक्ति चावल की खेती करे या ना करे, लेकिन फ्रांसीसियों ने ज़बरदस्ती वियतनामी लोगों से खेती करवाई चावल की। उससे क्या हुआ, जो वियतनाम अभी तक चावल का आयात कर रहा था, फ्रांसीसियों के आने के बाद अब चावल का निर्यातक बन गया। वियतनाम चावल का निर्यातक देश बन जाता है और जो देश में पूरी दुनिया में निर्यातक चावल के रूप में तीसरा स्थान वहाँ पर आ जाता है। जब किसी के व्यापार को बढ़ाना हो तो क्या एक संरचनागत परियोजनाओं के माध्यम से या संरचनागत परियोजनाओं का निर्माण भी करना पड़ता है। संरचनागत परियोजनाएं क्या है, किसी भी व्यापार की समृद्धि के लिए रेल, डाक व्यवस्था या बस यानी सड़क की सुविधा चाहिए, रेल की सुविधा चाहिए, बैंकिंग प्रणाली मजबूत होनी चाहिए। ये सब कुछ किया फ्रांस ने वियतनाम में। फिर आ जाता है क्या उपनिवेश का विकास करना जरूरी है। अब ये भी फ्रांसीसियों के सामने एक प्रश्न उठता है, क्या जो वियतनाम है इसका भी विकास करना जरूरी है? हाँ, तो यह सच है। यदि किसी से किसी मतलब शासक को या जो राष्ट्र है उसको जो उपनिवेश है अपना उससे ज़्यादा से ज़्यादा लाभ कमाना है तो अपने उपनिवेश को अधिक से अधिक समृद्ध बनाना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि उपनिवेश हम बनाते हैं बाजार के लिए, मंडी के लिए बनाते हैं। यदि हमारे उपनिवेश के लोग समृद्ध होंगे, उनके पास पैसा होगा, तभी वो अपनी ज़रूरत का सामान खरीद पाएंगे। इसलिए एक जो उस समय नीति निर्माता थे पाल बर्नार्ड और अन्य जो लेखक थे, उनका यही मानना था कि जो उपनिवेश होते हैं वो मुनाफा कमाने के लिए ही तो बनाए जाते हैं। यदि उनकी अर्थव्यवस्था मजबूत होगी, उनका जीवन स्तर बढ़ेगा तो क्या होगा, बड़ा बाजार हमें उपलब्ध होगा। इसलिए उपनिवेशों का विकास करना अति आवश्यक है। सपोज कीजिए एक व्यक्ति है, उसके पास कोई पैसा नहीं, ठीक है, तो फिर उसको किस चीज़ की चिंता रहती है? अपने भोजन की, कपड़े की, यहाँ तक बस कि मेरे पास एक छत होनी चाहिए, हर रोज़ का भोजन मिलना चाहिए, तीन टाइम की रोटी मिलनी चाहिए और कपड़ा मिलना चाहिए।
लेकिन उस व्यक्ति के पास यदि धीरे धीरे पैसा बढ़ना शुरू हो जाता है, उसकी कमाई बढ़नी शुरू हो जाती है, तब उसको क्या चाहिए होता है, और संसाधनों की ज़रूरत पड़ती है कि नहीं मेरे पास कार होनी चाहिए, मेरे पास अच्छा सा घर होना चाहिए और मेरी हर ज़रूरत का सामान मेरे पास होना चाहिए। तब वो सोचने लगता है। तब यही चीज़ थी फ्रांसीसियों की कि यदि हमारे उपनिवेशों का जीवन, उनकी अर्थव्यवस्था समृद्ध होगी तभी तो वो हमारे बाज़ार से, हमारी मंडियों से अधिक से अधिक पैसे से अधिक से अधिक कुछ खरीदेंगे और मुनाफा किनको मिलेगा, फ्रांस वालों को मिलेगा। तब उन्होंने जो पाल बर्नार्ड थे, इन्होंने ही बताया कि आर्थिक प्रगति में, वियतनाम में आर्थिक प्रगति में जो बाधक तत्व है क्या, आबादी ज़्यादा, कि वियतनाम की आबादी तो ज़्यादा है लेकिन जो खेती का उत्पादन है वो बहुत कम है, जो किसान है वो कर्जे के बोझ के नीचे दबा पड़ा है। उन्होंने ऐसा कहा। उस समय वियतनाम में दो प्रकार की खेती की जाती थी, एक चावल और एक रबड़। चावल की खेती मैंने अभी बताया कि वियतनाम में चावल की खेती का विकास किया गया और वियतनाम एक निर्यातक चावल देश, जो चावल का निर्यातक देश बन गया। इसके बाद जो रबड़ है उसकी बात आती है, जो रबड़ के बागान थे वहाँ काम करने वाले जो मजदूर थे वहाँ पर एक तरफा अनुबंधन का शासन लागू किया। अब एक तरफा अनुबंधन क्या है? एक तरफा अनुबंधन वो है जहाँ पर सभी के सभी अधिकार हैं वो मालिक के होते हैं और जो मजदूर वर्ग है उसको कोई अधिकार नहीं दिया जाता। जितने भी कानून बनाए जाते हैं वो मजदूर वर्ग के लिए बनाए जाते हैं। यदि मजदूर वर्ग उन कानूनों का पालन नहीं करता, अपने कर्तव्यों का पालन नहीं करता, तो उनके ऊपर कार्रवाई की जाती है। लेकिन जो मालिक वर्ग है उनके ऊपर किसी प्रकार की कोई कार्रवाई नहीं की जाती। इसे कहा जाता है एक तरफा अनुबंधन, जो कि रबड़ के बगानों में लागू किया हुआ था। अब आ जाती है कि औपनिवेशिक शिक्षा की दुविधा। अब जो आधुनिक विचार फैलाने हैं यूरोप के देशों को अपने उपनिवेशों में, तो किस कौन सा साधन है? शिक्षा ही एक साधन है एक ऐसा जिसकी वजह से हम उनको अपने जैसा सभ्य बना सके। तो अब शिक्षा कैसी दी जाए, ये सबसे बड़ी दिक्कत थी। जो इन्होंने, जो फ्रांस वालों की सोच थी कि जो वियतनाम के स्थानीय लोगों की जो संस्कृति है, जो धर्म है, वो बिल्कुल ही बेकार है, उसका कोई भी वजूद नहीं। वो एक ऐसी संस्कृति उनके अंदर फैली हुई है जो उनके विकास में, जो उनके आर्थिक विकास में सबसे बड़ी बाधक है। क्यों? क्योंकि वहाँ चीनी संस्कृति थी, उनको नष्ट करना था। तो उन्होंने क्या कहा कि यदि इन संस्कृतियों को, धर्मों को नष्ट भी कर दिया जाए तो इसमें कोई दिक्कत नहीं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आती। तो फिर शिक्षा किस हद तक दी जाए?
यानी शिक्षा किस हद तक दी जाए ये सोच थी। अब जब व्यक्ति शिक्षित हो जाता है तो क्या उसके अंदर राष्ट्रवाद की भावना पनपने लगती है। फ्रांसीसियों को ये भी डर था कभी ये शिक्षित होकर अन्य देशों की संस्कृति पढ़ेंगे, क्रांतियां पढ़ेंगे और ये फिर किस चीज़ के लिए खतरा बन जाएंगे, उपनिवेश के लिए खतरा बन जाएंगे। इसलिए उनको शिक्षा देनी, सोच समझ कर देनी, ये भी बहुत बड़ी समस्या थी। अब नेक्स्ट पॉइंट हमारा बनता है आधुनिक सोच और शिक्षा की भाषा। जो चीनी संस्कृति थी, क्योंकि वहाँ चीनी संस्कृति थी, भाषा भी चीनी थी, जो उसकी समस्या थी, यानी एक तो चीनी संस्कृति को समाप्त करना, वियतनाम में जो संस्कृति थी उसको समाप्त करना। जो वियतनाम के अमीर लोग थे अधिकतर वो कौन सी भाषा का प्रयोग करते थे, चीनी भाषा का प्रयोग करते थे, उसको भी क्या करना, समाप्त करना, संस्कृति समाप्त करना, उसकी जगह फ्रांसीसी संस्कृति को लागू करना, उसकी जगह फ्रांसीसी भाषा को लागू करना, यह बहुत बड़ी बात है। आप देखिए, यदि आपकी भाषा है जो, आपके संस्कार, आपके नियम, आपकी संस्कृति है जो, उसको समाप्त कर दिया जाए और कोई दूसरा देश, अंग्रेज जैसे भारत में आए थे और वो यहाँ पर आकर अपनी संस्कृति हमारे ऊपर थोपें, अपनी भाषा हमारे ऊपर थोपें और हमें कहें कि आपकी तो बेकार संस्कृति है, इसका कोई अस्तित्व ही नहीं है, तो उसको समाप्त करना है। उस फ्रांसीसियों के लिए ये बहुत बड़ी बात थी और इसकी कोई ऐसे ही ग्रहण नहीं कर लेता किसी की संस्कृति। यही कारण था फ्रांस जो वियतनाम है उन उनके लोगों के अंदर राष्ट्रवाद की भावना को जन्म दिया, यही रीजन था। जब तक कोई व्यक्ति हमारे देश में आता है, हमारा आर्थिक शोषण कर रहा है, तब तक तो जो अमीर व्यक्ति है उनके ऊपर प्रभाव पड़ता है, लेकिन पड़ता सारे देश के ऊपर है, लेकिन ज़्यादा प्रभावित वो लोग होते हैं, वो लोग इसके बारे में सोचते हैं। लेकिन जब संस्कृति के ऊपर प्रहार किया जाता है तो आम नागरिक भी सोचता है कि इन लोगों को यहाँ से बाहर निकालना है। जब आम नागरिक सोचता है तब क्या होता है, देश के अंदर राष्ट्रवाद की भावना पनपने लगती है। यहाँ पर फ्रांसीसियों ने सबसे बड़ी गलती की थी कि उनकी संस्कृति को समाप्त किया। तब जो शिक्षा की भाषा कौन सी अपनाई, उन्होंने कहा कि जो छोटी कक्षाएं हैं इनके अंदर वियतनामी और बड़ी में फ्रेंच भाषा को लागू करना। कुछ लोगों का कहना था कि सब सारी की सारी जो शिक्षा की भाषा है वो फ्रेंच ही की जाए, ताकि लोग फ्रेंच संस्कृति को पढ़ें, ताकि लोग फ्रेंच लोगों का सम्मान करें और हमें जो काम करवाना है इन लोगों से ये खुशी खुशी कर दे। हमें जितने भी थोड़े बहुत मजदूर चाहिए या हमें जितने भी कारीगर चाहिए या जो हमें नौकरियां जिनको देनी है थोड़े बहुत फ्रेंच लोगों को सिखा दी जाए और वो हमारा काम खुशी खुशी कर दें। लेकिन कुछ लोगों का मानना था कि नहीं, उनको छोटी कक्षाओं में वियतनामी शिक्षा और वियतनामी भाषा में शिक्षा और बड़ी कक्षाओं में फ्रेंच भाषा में शिक्षा दी जाए, ऐसा कुछ लोगों का मानना था।
वहाँ क्या था, बहुत कम जो लोग थे स्कूलों में जाते थे, क्योंकि अमीर वर्ग के बच्चे ही स्कूल में जा पाते थे और विद्यार्थी जो पढ़ाई पूरी करते थे उनकी संख्या तो बहुत ही कम थी। क्योंकि क्या क्या था वहाँ पर कि जो दसवीं क्लास तक जो बच्चा जाता था वहाँ पर दसवीं क्लास में फेल कर दिया जाता था, क्योंकि उनको लगता था यदि दसवीं क्लास में बच्चा पास हो गया तो वो क्या मांगेगा, नौकरी मांगेगा। अगर वो फेल ही कर दिया जाए, उसको बोल दिया जाएगा तो क्या आप नौकरी के लिए लायक ही नहीं हो। इसलिए वहाँ पर ये रूल अपनाया गया था कि दसवीं क्लास से सिर्फ और सिर्फ लाखों में से लगभग डेढ़ लाख में से चार सौ से साढ़े चार सौ बच्चों को ही पास किया जाता था, जितनी कि फ्रांसीसी लोगों को ज़रूरत होती थी नौकरियों के लिए। वहाँ पर जो किताबें बनाई गई उनमें क्या किया गया, किताबों में फ्रांसीसियों का ही गुणगान किया गया। क्या क्या का, क्या कहा कि वियतनामी लोग हैं वो क्या है, आदिम हैं, वो पिछड़े हुए हैं। उन्होंने कहा कि वियतनाम के लोगों लोग हैं जो वो शारीरिक श्रम तो कर सकते हैं लेकिन बौद्धिक क्षमता उनमें नहीं है। वो क्या कर सकते हैं, खेती तो वो कर सकते हैं लेकिन शासन चलाने की सामर्थ्य उनमें नहीं है। वो बहुत अच्छे से नकलची हैं, दूसरों की नकल करने में होशियार हैं, लेकिन रचनाशील नहीं है, क्रिएटिव नहीं है वो। तो फिर जब किसी व्यक्ति को ये बोला जाए, आकर आपको ही बोल दिया जाए कि आपके अंदर दिमाग नहीं, आपके अंदर शासन चलाने की ताकत नहीं है, आप कुछ नया नहीं कर सकते, तो क्या व्यक्ति सहन कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। तो और भी किताबों में क्या छपा हुआ था कि जो शांति स्थापित की है वो फ्रांस ने ही शांति स्थापित की है। यानी क्या कि हमारे आने से पहले वियतनाम में तो डाकुओं का राज था, चारों तरफ अशांति फैली हुई थी। जब हमने यहाँ पर अपना शासन स्थापित किया तब जाकर वियतनाम में शांति की स्थापना हुई, ऐसा वहाँ पर जो फ्रांसीसी थे उन्होंने कहा। अब आधुनिक दिखने की चाह सिर्फ शिक्षा तक सीमित नहीं रहे फ्रांस। उन्होंने क्या कहा कि जो आपका पहनावा है, जो आप कपड़े पहनते हो, जो आपका रहने सहने का ढंग है, वो भी बिल्कुल बेकार है। इसलिए उन्होंने उन्नीस सौ सात में टोकिन फ्री स्कूल शुरू किया। इस स्कूल में शाम को शिक्षा दी जाती थी। यहाँ पर क्या किया जाता था कि पश्चिमी शैलियों के अनुसार यानी पश्चिमी सभ्यता के अनुसार स्वयं को ढालने की शिक्षा दी जाती थी। उन वो कहते थे कि सिर्फ और सिर्फ विज्ञान की शिक्षा लेना काफ़ी नहीं है, स्वयं को अपने आप को पश्चिमी रंग ढंग में जो रंगना है वो भी ज़रूरी है। क्या था, वियतनामी जैसे कि एग्जाम्पल है कि बड़े बड़े बाल रखते थे, लेकिन इन्होंने क्या किया, फ्रांसीसियों ने कहा कि अपने बाल कटवाओ, ये आप क्या सभ्य लगते हो, क्या जानवर लगते हो। उनको ऐसी ऐसी भाषा का प्रयोग किया उनके लिए। तब फिर उनको पश्चिमी मतलब सभ्यता में दिखने की शिक्षा देने लगे कि आधुनिक बनना है आपको, आपको अगर अपना विकास करना है। अब क्या होता है, स्कूल में विरोध का स्वर।
जब फ्रांसीसी सीधा सीधा अटैक करने लगे, पहले आर्थिक शोषण किया, सैनिक नियंत्रण किया, लेकिन जब संस्कृति पर, उनकी सभ्यता पर, खाने पीने पर, पहनावे पर अटैक शुरू हो जाता है, तब विरोध का स्वर उठने लगता है। लोगों ने ऐसे ही उनका पाठ्यक्रम आंख बंद करने उसके ऊपर विश्वास कर लिया या उसको ग्रहण कर लिया, विरोध हुआ इसके लिए। कहीं कहीं तो खुलेआम विरोध हुए, कहीं कहीं दबा हुआ विरोध हुआ। जब वियतनाम के लोगों ने, वियतनामियों ने फ्रेंच शिक्षा ग्रहण की, तब क्या जो शिक्षक थे वो वियतनाम के आने लगे धीरे धीरे स्कूलों में, उनकी संख्या बढ़ने लगी। फ्रांसीसी चाहकर भी उनको कम ना कर पाए। एक व्यक्ति जब किताब में पढ़ता है कि फ्रांस के जो वियतनाम के लोग हैं उनके अंदर दिमाग नहीं, क्या वो वियतनाम का होने के बावजूद भी अपने बच्चों को ये शिक्षा दे सकता है? नहीं दे सकता। तब वियतनामी शिक्षकों ने क्या किया, चोरी छुपे इन बातों को बदलना शुरू कर दिया। अपने ढंग से वियतनाम की संस्कृति को लोगों तक पहुंचाने लगे, उनको उन उस संस्कृति के बारे में पढ़ाने लगे। एक घटना घटती है एक ऐसे ही उन्नीस सौ छब्बीस में साइगन नेटिव गर्ल्स स्कूल की एक घटना है। उसमें क्या होता है कि एक लड़की स्कूल के अंदर आती है और क्लास में सबसे अगले वाली जगह पर बैठ जाती है। जब फ्रांसीसी लड़की उसको बोलती है कि ये जगह वियतनामी बच्चों के लिए नहीं है, यहाँ पर मैं बैठूंगी, इसलिए यहाँ से उठ जा, लेकिन वियतनामी लड़की वहाँ से उठने से मना कर देती है। फिर जो प्रिंसिपल है वो भी फ्रांस का था। फ्रांसीसी प्रिंसिपल ने कहा कि इसको स्कूल से निकाल दिया जाए क्योंकि ये नियमों का पालन नहीं कर रही। उस लड़की को स्कूल से निकाल दिया गया। जब लड़की को स्कूल से निकाल दिया गया, बाकी वियतनामी जो बच्चे थे, क्योंकि राष्ट्रवाद की भावना तो पनप ही रही थी, जब उसको बाहर निकाला गया स्कूल से, तब जो बच्चे थे उन्होंने क्या किया, विरोध किया इसका। तो प्रिंसिपल ने भी उन सभी बच्चों को बाहर निकाल दिया गया। धीरे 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 ये विरोध इतना बढ़ गया कि पूरे के पूरे उस उस शहर में, पूरे शहर में ये विरोध फैल गया, जनता इकट्ठा होनी शुरू हो गई। फिर सरकार के दबाव से उस प्रिंसिपल को उस लड़की को स्कूल में रखना पड़ा। क्या हुआ फिर, जब देखा कि हम जब जुलूस निकालते हैं, हम जब लोग इकट्ठा होते हैं, जनता सरकार के खिलाफ बोलती है, तब सरकार को हमारी बात माननी पड़ती है। फिर अनेक राजनीतिक संगठन थे, राजनीतिक पार्टियां बनाई गई। जब वियतनामी संस्कृति का इतना अपमान किया जा रहा था, वियतनामियों को लगा कि फ्रांस के लोग हमारा बहुत कुछ ले जा चुके हैं और हमारे देश को अब गरीब कर रहे हैं, तो धीरे धीरे क्या उनका विरोध होना शुरू हुआ। अब वियतनामियों के अंदर राष्ट्रवाद की भावना जागृत होनी शुरू हो जाती है। ये था आपका आज का टॉपिक और इस टॉपिक को हम अगली वीडियो में आगे बढ़ाएंगे। आज की वीडियो कैसी लगी आप ज़रूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। Thank.